हेलो एवरीवन, कैसे हो सभी लोग। आप लोगों को पता है कि यार SSC JE sorry RRB JE exam आपका इस साल आने वाला है, मतलब जून या सितंबर के बीच आपका नोटिफिकेशन आउट हो जाएगा और अक्टूबर या नवंबर या दिसंबर तक आपका एग्ज़ाम होगा। तो आपको इस बार मैं बताने वाला हूँ कि कितना RRB JE में एक्सपेक्टेड वैकेंसीज है और 75 प्लस मार्क कैसे ला सकते हो, क्योंकि कट ऑफ इस बार हाई जाने वाला है। मार्क्स टारगेट करें तो फुल सिलेबस सब जगह CBT 1 के लिए एंड CBT 2 के लिए, ठीक है। 75 मार्क्स से कम काम तो चलने वाला नहीं है। तो एक्सपेक्टेड वैकेंसीज बात करूंगा, वीडियो को अंत तक देखिएगा क्योंकि एक्सपेक्टेड वैकेंसीज का ही गेम है, जोन वाइज भी समझेंगे, ठीक है। तो मैं बात कर लेता हूँ। पहले ये है कि आप देखो, पहले नंबर बात किया जाए जो आपका पैटर्न एक बार समझ लेते हैं। RRB JE CBT 1 का पैटर्न क्या है। सब्जेक्ट मैथमेटिक्स में 30 क्वेश्चन होते हैं 30 मार्क्स के। जनरल अवेयरनेस एंड रीजनिंग 25 क्वेश्चन होते हैं 25 मार्क्स के। जनरल अवेयरनेस की बात यहाँ पर रीजनिंग है, जनरल रीजनिंग है, और यहाँ जनरल अवेयरनेस 15 मार्क्स के 15 क्वेश्चन, जनरल साइंस 30 मार्क्स के। तो जनरल साइंस बहुत बड़ा गेम है, तो 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स के 90 मिनट में करने होते हैं, ठीक है। ये आपका स्ले पैटर्न्स है कि ये ये चीज़ें आपकी हैं, ठीक है। जनरल अवेयरनेस में देखेंगे, बात करेंगे, बाकी मैथ और जनरल साइंस और रीजनिंग से कैसे टैकल करें ये बहुत बड़ा रोल है। CBT 2 की बात किया जाए, CBT 2 आपके सामने ये है। CBT 2 आपका देखोगे तो CBT 2 में आपका जनरल अवेयरनेस 15 मार्क्स का है, physical and physics and chemistry है, फिर बेसिक्स कंप्यूटर्स है, उसके बाद basic environmental and personal and technical ability है। 150 क्वेश्चन 150 मार्क्स और 120 मिनट में आपको करना होता है। ये CBT 1 plus CBT 2 का पैटर्न है, कैसे है, ये पुराना वाला पैटर्न है, नया तो यही होगा तो ठीक है, अगर चेंज होता है तो बट आपको बेसिक यही मान के चलना पड़ेगा, ठीक है। RRB JE state A N J की SSC JE किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करना चाहते हो तो भाई बहुत सारे बैच लॉन्च हुए। अशोका 2.0 बैच लॉन्च है, ए एन जे बैच, ये 3999 रुपया, 2999 रुपया में आपको मिल जाएगा। कोड यूज करना D P K two fifty, all state A N J exam. उसके बाद बात किया जाए RRB JE express batch 2024 batch, जो आपको 3999 रुपया, 2499 रुपया में आपको मिल जाएगा, ठीक है। कोड यूज करना है D P K two fifty. RRB ALP 2024 Assistant Loco Pilot Technician batch चौबीस सौ निन्यानवे, नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिल जाएगा, कंप्लीट बैच विद द आपका टेस्ट, ओके। तो B tech diploma T I S code use करना है D P K two fifty. उसके Fateh batch SSC JE CBT 1 and CBT 2 के लिए और 3999, 2499 रुपये में मिल जाएगा। कोड यूज करना है D P K two fifty. SSC JE 2024 batch foundation batch 3999, 2499 रुपये में आपको यहाँ मिल जाएगा, ओके।
उसके बाद बात किया जाए आपका RRB JE foundation batch तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, चौबीस सौ निन्यानवे रुपये में मिल जाएगा। कोड यूज करना है डी पी के टू फिफ्टी, ओके। उसके बाद Chanakya batch A N J B O D batch है दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, एक, एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिल जाएगा। जो रिकॉर्डेड कोर्स होगा A J exam for all India top faculty की तरफ से आपको पढ़ाई में। उसके बाद ए जे खजाना जो है A mechanical get the three hundred plus access videos, user friendly interface, learn your favourite faculty, cost effective चौदह सौ निन्यानवे रुपये में आपको मिल जाएगा। तो आप batch offering the display the S S C J E, R R B J E, ये सारे बैच आपको मिल जाए। Base on new exam pattern and syllabus, lecture will be deliver in Hindi और English, class note, D P P A notes and chapter wise short notes, weekly test, subject test, mock test, live lecture, extra doubt classes, class note provided, double engine will be also आपको देखो चौदह सौ निन्यानवे खजाना बैच मिल जाएगा, खजाना बैच सॉरी खजाना। अब देखो भाई मैथ की सिलेबस की बात किया जाए, मैथ जो आपका बहुत इंपॉर्टेंट है तीस मार्क्स का, और इस तीस मार्क्स को आपको यहाँ से तीस में ऑलमोस्ट ट्वेंटी फाइव प्लस आपको लाना ही लाना पड़ेगा। देखो न्यूमेरिकल सिस्टम, नंबर सिस्टम कर ले जाओगे, बॉडमास से बहुत क्वेश्चन, डेसिमल से, फ्रैक्शन से, L C F S C F से दो से तीन क्वेश्चन आते हैं, रेशियो और प्रपोर्शन से आते हैं, परसेंटेज से आते हैं, मेंसुरेशन से, टाइम एंड वर्क से क्वेश्चन आते हैं। इसमें जितने टॉपिक है ना मोस्टली नीचे वाले थोड़ा सा कह सकते हो टाइम से कम आते हैं, इससे आते हैं, स्क्वायर रूट के बहुत क्वेश्चन होते हैं और ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चन होते हैं, अलजेब्रा के प्रॉफिट एंड लॉस। तो भाई इस मैथ को करना है भाई, कर सकते हो ईजिली भाई, अभी से लग जाओ, ज़्यादा टफ नहीं आते। अगर क्वेश्चन चाहिए तो मैं क्वेश्चन करा दूंगा आपको। तो भाई मैथ पे फोकस रखो, मैथ हो जाएगा, मैथ में कोई ब-, बहुत बड़ी बात नहीं है। तो पच्चीस मार्क्स का टारगेट इसमें रखना है, पच्चीस मार्क्स का, क्योंकि ये आपके बस। अब ऐसे देगा root plus root three divided by root two minus root three. अब इसको कैलकुलेट करो क्या आएगा। तुम ऐसे कुछ आता है जो रूट वाले क्वेश्चन होते हैं, बाकी अच्छे कोई L C F S C F के अच्छे क्वेश्चन होते हैं। तो ये मैथ का देख सकते हो, मैथ मतलब करना होगा तो बता देना, बहुत सारे क्लासेस हैं, मैंने वीडियो में ऑलरेडी बता रखा है। उसके बाद अगला चलते हैं, अगला की बात किया जाए आपको रीजनिंग। रीजनिंग तो भाई रीजनिंग में मतलब आर आर बी से रीजनिंग मतलब आप कर ले जाओगे, रीजनिंग में ज़्यादा कुछ है नहीं। रीजनिंग में आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग बात किया जाए कितने क्वेश्चन है रीजनिंग में, रीजनिंग में बात की जाए पच्चीस क्वेश्चन है। तो पच्चीस क्वेश्चन में आपसे कम से कम रीजनिंग में आपको ट्वेंटी प्लस मार्क्स ला सकते हो ईजिली। तो भाई वहाँ से ट्वेंटी फाइव, इधर से ट्वेंटी, फोर्टी फाइव मार्क्स आपकी ये हो गए। क्योंकि रीजनिंग मतलब एस एस सी जे ई वाला करोगे तब भी हो जाएगा, रीजनिंग में बहुत ज़्यादा स्टेटमेंट पे थोड़ा ध्यान देना, बाकी ये सारी चीज़ें हैं। तो रीजनिंग कोई बहुत बड़ी कॉल नहीं है, सिर्फ सिर्फ आपका क्या है, प्रैक्टिस है। प्रैक्टिस करोगे तो रीजनिंग ईजिली कर जाओगे। जैसे रिलेशनशिप वाला थोड़ा सा पढ़ लेना, मैथमेटिकल ऑपरेशन वाला प्रैक्टिस, कोडिंग डिकोडिंग कर लेना, जम्बलिंग करना, वेन डायग्राम, डेटा इंटरप्रिटेशन, ये सारी चीज़ें कर लोगे तो हो जाएगा। तो इसमें प-, 25 मार्क्स ला तो 45 मार्क्स यहाँ से ला सकते हो। बाकी बचा आगे की बात करते हैं, बाकी आपको 30 मार्क्स लाना है, आप यहाँ से ला दोगे। बाकी 30 मार्क्स की बात किया जाए, ये पोर्शन बहुत टफ पोर्शन हो जाता है आप लोगों के लिए, क्योंकि इसमें आपका जीएस प्लस जीके होता है। तो ये वाला जीएस प्लस जीके आपका थोड़ा सा कितने मार्क्स का होता है आप देख सकते हो। जीएस प्लस जीके का कितना मार्क्स होता है, जीएस 15 मार्क्स और 45 मार्क्स का होता है ये। तो ये 45 मार्क्स का होता है, तो 45 मार्क्स है ये, 45 मार्क्स है। अब देखो 45 मार्क्स को कैसे कैसे करना है ये मैं देखो, 40 मार्क्स को, 45 मार्क्स को कैसे आपको करना है मैं बता रहा हूँ। देखो इसमें अब देखो 30 नंबर जो है जीएस जनरल साइंस, यहाँ देखो फिजिक्स, केमिस्ट्री और लाइफ साइंस ये 10 तक होता है सीबीएसई बोर्ड का। अब जीएस को करने के लिए आगे देखो बायोलॉजी को पढ़ लो, बायोलॉजी में पूरा अच्छे से कन्वर्ट करो बायोलॉजी के, उसके फिजिक्स के अच्छे अच्छे टॉपिक पढ़ लो, केमिस्ट्री का पढ़ लो, एकदम पीरियोडिक टेबल से आता है, फिर आपके आयरन कैसे बनता है, ये सारी चीज़ें आती हैं। तो भाई आप अभी से करना फिजिक्स, देखो पीसीएम अभी से करना शुरू कर दो, पीसीबी अभी से करना शुरू कर दोगे ना तो आपका हो जाएगा। क्योंकि बायोलॉजी थोड़ा सा टफ है, बट बायोलॉजी में आपको ऐसे पढ़ना है, विटामिन, विटामिन, विटामिन पढ़ लिया, विटामिन पढ़ लिया, ठीक है, विटामिन के बारे में पूरा सही से पढ़ लिया। फिर उसके बाद आपको डिजीज़ के बारे में पढ़ लिया, डिजीज़ के बारे में पूरा पढ़ लिया, विटामिन क्या हो गए, डिजीज़ क्या हो गए, ओके। फिर आपके क्या कहते हैं विटामिन ए की कमी से क्या होता है, विटामिन बी की कमी से क्या होता है, कितने टाइप के विटामिन होते हैं, विटामिन कितने टाइप के होते हैं, ये सारी चीज़ें आपको पढ़ना है। फिर ब्रेन का काम क्या होता है, फिर आपका जैसे किडनी का कितनी फंक्शनलिटी पढ़ लिए, तो ये ऐसे पढ़ना है। तो आपको किंगडम, फाइव किंगडम पढ़ना है, तो ये सारी चीज़ें पढ़ना है जो बायोलॉजी में बहुत आसान है, ये कर ले जाओगे। थोड़ा बहुत बचेगा फिजिक्स में। फिजिक्स आप देखो यार, आप अगर इंजीनियर्स हो तो फिजिक्स में थोड़ा सा रिवीजन करोगे तो हो जाएगा। तो मैं मान को जीएस जो जनरल वाला जनरल, जनरल नॉलेज है, ये थोड़ा सा टफ हो जाता है। इसमें से अगर 15 मार्क्स का है तो आपके कभी 5 नंबर आएंगे, कभी 7 नंबर आएंगे, 10 से अब आना तो टफ है। अगर आप देखो 20 वहाँ से लग दिए, 25 वहाँ से लग दिए, जीएस में प-, कितना 30 है, मान लो 20 ला दिए तो कितना हो जाएगा, 65 और 5 कितना हो गया, पैंसठ, पैंसठ पाँच सत्तर मार्क्स, ठीक है, मिनिमम 70 मार्क्स। हमारा RoadMap कितना है, 75 मार्क्स। 75 मार्क्स लाने के लिए आपको मैं बता रहा हूँ, 75 मार्क्स लाने के लिए आपको थोड़ा सा मैं बता दे रहा हूँ आपको, 75 मार्क्स लाने के लिए आपको एक, एक सेकेंड, ओके, 75 मार्क्स आपको लाने के लिए आपको करना क्या होगा, थोड़ा सा मैथ और रीजनिंग में इतना, जो जीके है अगर सही से पढ़े 7-8 मार्क ला दिए, ठीक है। और आपका और ये जीएस जनरल साइंस में अगर आप 22-23 मार्क्स ला दिए, 75 मार्क्स हो जाएंगे। तो इसके लिए अभी से लगना पड़ेगा तभी हो पाएगा, ठीक है। तो आप इस पे फोकस करो, हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए अगला टॉपिक है जो हम लोगों का एक्सपेक्टेड वैकेंसीज कितनी है RRB JE 2024 में, ठीक है। तो हम तो बता दिए भाई इतना मार्क्स कैसे क्या करना है, बाकी और डिटेल चाहिए तो कमेंट कीजिएगा प्लीज़। बाकी इतना बहुत सफिशिएंट है इस तरह से प्रिपरेशन करना, कैसे फॉलो करना है तो ये मैं बता दूँ। बुक की फॉलो किया जाए तो बुक की बात किया जाए तो बुक में मैं बता देता हूँ आपको, बुक की बात किया जाए तो बुक अभी हम लास्ट में बता देंगे। तो RRB JE expected vacancies की बात किया जाए जो अभी निकल के आ रहा है 2000 प्लस वैकेंसीज आ रहा है, दो सॉरी दो के प्लस वैकेंसी निकल के आ रहा है। अब बट दो की वैकेंसीज वेरी लेस वैकेंसीज, मैं सच बताऊं 2000 है तो भाई बहुत कम वैकेंसीज, इसमें Civil होगा, Mechanical होगा, Electrical होगा, ईसी होगा, सीएस होगा, केमिकल भी हो सकता है अगर है तो। तो ये इतनी सारी वैकेंसीज में डिवाइड करोगे कितनी वैकेंसीज होंगी, और आपके पास जोन कितने हैं तो जोन देख सकते हो, ये पूरे जोन है, 18-19 जोन है। तो ये पूरा अहमदाबाद से लेके तिरुवनंतपुरम तक जोन है। अगर 2000 जोन है ना, 2000 को 19 से डिवाइड करोगे ना तो भाई आपके 130 वैकेंसीज पर जोन नियर अबाउट आएगा। और 130 वैकेंसीज़ की बात किया जाए, 130 vacancies is very less vacancies. और एक जोन में अगर 130 आ रहा है, किसी किसी मान लो एवरेज की बात कर रहा हूँ, 130 है तो इसमें Civil भी होगा, Mechanical 50 vacancy, 30 vacancy, 20 vacancy पर जोन आएगा। तो भाई बहुत कम वैकेंसीज है और टोटली कंफ्यूज हो जाऊंगा किस जोन से भरूँ मैं। तो I think 2000 is very less vacancies, ये जोन है तो मैं आप कैलकुलेट कर लेना, अगर 2000 आता है तो जिसे हल्ला हो रहा है कम से कम 4000 से कम नहीं आना चाहिए, मेरा मानना है। बट अब रेलवे पता नहीं क्या कर रही है, ठीक है। अब देखो मैं कुछ चीज़ें बात कर लेता हूँ, बुक की बात कर लेता हूँ, बुक में क्या पढ़ना चाहिए आपको, बुक की बात कर लेता हूँ। बुक, बुक, बुक की एनालिसिस, बुक की अलग से वीडियो मैं बना दूंगा। बुक की बात किया जाए, बुक देखो मैथ पढ़ना है, देखो मैथ पढ़ना है तो भैया देख सकते हो अपने हिसाब से, बट अगर ये कोर्स लेना है तो पीडब्ल्यू ने शानदार ज़बरदस्त बहुत सारे कोर्स लॉन्च किए हैं तो आप ले सकते हो। बट अगर मैथ और जगह से पढ़ना है तो आपके पास मैथ के लिए ऑप्शन है, जैसे कि सीजीएल लेवल पे पढ़ना है तो बहुत सारे कोचिंग पढ़ा रहे हैं, तो हमको सीजीएल लेवल की मैथ की नीडेड नहीं पड़ेगी। बट हाँ, आपको राकेश यादव का क्लासेज लेते हो तो हो सकते हो। जीएस और जीके को भाई टोटली आप लूसेंट से फॉलो करो, लूसेंट से खुद से पढ़ो, बेटर है इतना, क्योंकि जीएस थोड़ा सा डीप पढ़ना पड़ेगा, फिजिक्स केमिस्ट्री एंड बायो को, तो ये सिर्फ लूसेंट से पढ़ो। और जीके पढ़ना है तो जीके यार मेरा मानना है यूट्यूब से किसी का वीडियो उठा लो, पढ़ते रहो बस। करंट अफेयर पे थोड़ा बहुत ध्यान देना होगा तो लास्ट में देना, अभी से मत देना, ठीक है। तो जीएस पे फोकस करो, जीएस ये नंबर दिलाता है, अगर आपको आता है तो जीएस जनरल साइंस बहुत नंबर दिला देगा, तीस में से अट्ठाईस भी ला सकते हो, तो इतना तक जा सकते हो, बट ये आपकी मेहनत तक की होगी, ठीक है। तो ये फोकस आपको करना पड़ेगा। बाकी आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना गाइज। बाकी ऐसे वीडियो मिलते रहेंगे आप लोगों को, तब तक के लिए bye bye and take care everyone, thank you.